शाहिद कपूर ने प्रीयंका चोपड़ा निक जोनस को दी पर फेक्ट रिलेशनशिप पर ये सलाः प्रियंका चोपड़ा और शाहिद कपूर अपनी अपनी शादी शुदा जिंदगी एंज्योई कर रहे हैं शाहिद और प्रियंका ने कुछ फिल्मों में साथ काम किया है इस दोरान दोनों के अपेर की चर्चाएं भी थी लेकिन फिर शाहिद ने मीरा राजपूर से शादी कर ली वहीं दूसरी तरफ निक जोननस के साथ प्रियंका भी शादी के बंधन में बंध गई अब एक्टर शाहिद कपूर ने प्रियंका चोपणा को रिलेशनशिप एडवाइस दी है नेहा धूपिया के चैट शो में जब शाहिद से प्रियंका चोपणा को पर्फेक्ट रिलेशनशिप एडवाइस देने को कहा गया तो शाहिद ने कहा दोनों को एक दूसरे के बैकर ग्राउंड को अच्छे से समझना चाहिए क्यूंकि दोनों अलग-अलग बैकर ग्राउंड से आते हैं। इसके अलावा शाहिद ने भाई इशान खटर और एक ट्रेस जाहनवी कपूर को भी सलहा दी। शाहिद ने कहा अपने पर्सनल और प्रोफेशनल स्पेस में बैलेंस बना कर चलें प्रियंका के अरिस्पेशन में पहुँचे थे शाहिद बता दें कि शाहिद और प्रियंका के बीच अब सबनॉर्मल है शाहिद ने प्रियंका को शादी की बधाई भी दी थी वहीं शाहिद कपूर पत्नी मीरा राजपूत के साथ प्रियंका की रिसेप्शन पार्टी में भी पहुँचे थे वरक फ्रंट की बात करें तो शाहिद कपूर अपनी फिल्म कबीर सिंग की सफलता से काफी खुश है शाहिद आखरी बार कबीर सिंग में नजर आये थे फिल्म ने कई रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिये थे वहीं प्रियंका ने तीन साल बात फिल्म दिसकाई इच पिंक से बॉलिवूड में एंट्री की हाला की फिल्म बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप हो गई बता दे कि प्रियंका और शाहिद ने कमीने और तेरी मेरी कहानी जैसी फिल्मों में साथ काम किया था